इस विशेष लेख में सामान्य मेष राशिफल 2023, मेष राशिफल 2023 में हम आपको बताएंगे कि वर्ष 2023 में मेष राशि के जातकों का करियर, व्यवसाय, आर्थिक स्थिति, शिक्षा, प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन और स्वास्थ्य क्या होगा। सवालों के जवाब जानने के लिए इस लेख को शुरू से अंत तक पढ़ें, क्योंकि इसमें मेष राशिफल 2023, मेष राशिफल 2023 में मेष राशि वालों के जीवन के कई पहलुओं की भविष्यवाणी दी गई है। ये राशिफल आपको बता सकता है कि इस वर्ष आपको किन क्षेत्रों में अधिक मेहनत करनी होगी और किन क्षेत्रों में आपको विशेष उपलब्धियां मिल सकती हैं। इस राशिफल के माध्यम से आप वर्ष 2023 में कुछ खास लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आप मेष राशिफल 2023, मेष राशिफल 2023 में भी पढ़ सकते हैं कि यह साल आपके लिए क्या लाएगा। डॉक्टर मृगांक ने वैदिक ज्योतिष पर आधारित वर्ष 2023 का विशेष राशिफल बनाया है, जो विभिन्न ग्रहों और नक्षत्रों की स्थिति और गोचर को ध्यान में रखता है। ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, इसलिए यदि आपकी जन्म राशि या चंद्र राशि मेष है तो ये राशिफल आपके लिए बेहतर काम करेगा। तो आइए जानते हैं मेष राशि का वार्षिक भविष्यफल 2023। 2023 वार्षिक राशिफल के अनुसार 17 जनवरी को शनि आपके द्वादश भाव की राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे। 22 अप्रैल को बृहस्पति आपके प्रथम भाव, आपकी ही राशि में आ जाएगा। राहु से उनकी युति होगी, जिससे गुरु चांडाल दोष बनेगा। 30 अक्टूबर को राहु मेष राशि से मीन राशि में प्रवेश करेगा। 2023 मेष राशि के जातक अपने जीवन के कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सफलता हासिल कर सकते हैं। आप अपने जीवन में सफलता का स्वाद चखने के लिए कुछ विशिष्ट क्षेत्रों को छोड़कर सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सफलता और अवसर मिलेंगे। साल की शुरुआत में मेष राशिफल 2023, मेष राशिफल 2023 के अनुसार मेष राशि के जातक कुछ असमंजस में रहेंगे और कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना मुश्किल होगा। राहु आपकी राशि में होने से आप थोड़ा आत्मनियंत्रित हो जाएंगे और आप अपने आसपास की घटनाओं को नहीं देख पाएंगे, इसलिए आप बहुत अधिक प्रतिक्रिया देंगे, जो आपके आसपास के लोगों के साथ आपके रिश्तों को खराब कर सकता है। 2023 की दूसरी छमाही आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगी। इस दौरान नौकरी करने वाले या अपना व्यवसाय चलाने वाले लोगों को अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन मिलेगा। इस समय आपको जो भी काम दिया जाएगा उसे समय पर और अच्छी तरह से करके दिखाएंगे। यही कारण है कि आपको कार्यक्षेत्र में उम्मीद भरी नजरों से देखा जाएगा और आपके जूनियर भी आपका अनुसरण करेंगे। इस दौरान आपको खास ध्यान देना होगा कि आप जल्दबाजी या अधीरता नहीं दिखाते। किसी काम को पूरा करने में अधिक समय लगेगा, उतना ही आपका काम बेहतर होगा। 2023 भी शिक्षा, करियर और व्यापार से जुड़े लोगों के लिए अच्छे होंगे।
साल की शुरुआत में आप बहुत व्यस्त हो जाएंगे और परिवार को बिल्कुल भी समय नहीं दे पाएंगे, इसलिए आपको उनसे दूर जाना पड़ सकता है। आपके परिवार आपको महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए काफ़ी प्रेरित करेंगे। उन्हें आपसे अपेक्षाएं होंगी, इसलिए वे भी आपसे बात करेंगे। यदि आप कुंवारे हैं तो इस साल आपकी शहनाई बजने वाली है, जिसका मतलब है कि आप इस साल शादी करने के लिए बहुत करीब होंगे। इस साल आप भी एक अच्छी और सुंदर कार खरीद सकते हैं। यह वर्ष मध्य से लेकर अंतिम दिनों तक चल और अचल संपत्ति खरीदने के लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही आपको एक अच्छे आर्थिक स्तर पर पहुंचने का मौका मिलेगा। पारिवारिक जीवन में कुछ उथल-पुथल के बावजूद मित्रों का सहयोग करना आपको खुशी देगा। आप जीवन साथी के साथ कई बार व्यवहार करेंगे, लेकिन फिर भी आप अपने परिवार की जिम्मेदारियों को पूरी तरह से निभाएंगे। इस वर्ष की शुरुआत में सूर्य नवम भाव में और शनि दशम भाव में होने के कारण आप अपने जीवन में कुछ ऐसा करेंगे जो आपको बहुत सम्मान मिलेगा और दूसरों को प्रेरणा देगा। ये समय आपको लोकप्रिय बनाएगा और यदि आप राजनीति में हैं तो ये समय अच्छा रहेगा क्योंकि जनता आपको पूरा समर्थन देगी। आप भी सरकारी लोगों से सहयोग मिलेगा। फरवरी में शुक्रवार को एकादश भाव में जाने से आप अपने दोस्तों से मिलेंगे। आपके प्रेम जीवन में भी प्रेम के बीज फूटने लगेंगे और एक सुंदर पार्टी भी होगी। तुम किसी के प्यार में फंस सकते हो। इस समय आपका प्रेम जीवन बहुत अच्छा होगा। मार्च में राशि स्वामी तीसरे भाव में आ जाएगा, इससे साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, लेकिन शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ा सकता है। इस दौरान आपके व्यवसाय के लिए छोटी दूरी की यात्राएं फायदेमंद होंगी। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। अप्रैल में देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि में प्रवेश करेंगे। ये सबसे अच्छा समय होगा शुरू करने के लिए। बृहस्पति की कृपा से बच्चा होगा। दाम्पत्य जीवन में उत्पन्न होने वाली मुश्किलों में कमी आएगी। व्यापार में वृद्धि होगी और भाग्य का सहयोग मिलेगा, जिससे आपके सभी लक्ष्य पूरे होने लगेंगे और अटके हुए लक्ष्यों को भी तेजी से पूरा किया जा सकेगा। बीच मई और जून में आप कोई नई संपत्ति खरीद सकते हैं। वर्तमान समय में पारिवारिक संपत्ति को लेकर कुछ बहस हो सकती है। आपकी माताजी का स्वास्थ्य इस समय खराब हो सकता है, इसलिए उनकी सेहत का ध्यान रखें। करियर में परेशानियों से बचें। जुलाई से अगस्त के बीच आप अपने प्रतिद्वंद्वी पर हावी होंगे। आपको कोर्ट कचहरी मामलों में सफलता मिलेगी। इस दौरान आप विदेश जा सकते हैं। व्यापार करने से आपका व्यापार नए क्षेत्रों में प्रवेश करेगा और आपको स्वयं को साबित करने का पूरा अवसर मिलेगा। नौकरी में पदोन्नति का बहुत बड़ा योग होगा। सितंबर और अक्टूबर के महीनों में व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी, लेकिन वैवाहिक जीवन में तनाव बढ़ेगा। इस दौरान आपके प्रेमी के व्यवहार और सेहत का ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो आपके बीच विवाद हो सकता है। आपका व्यवहार भी कुछ बदल जाएगा। नवंबर और दिसंबर में खर्चों में वृद्धि होगी। राहु के द्वादश भाव में जाने से आपको अवांछित यात्राएं करनी होगी जिन पर धन खर्च करना होगा।
आपकी निजी जिंदगी में कुछ बेवजह खर्च होंगे, लेकिन आप खुश दिखेंगे। प्रेम जीवन में सुखद संकेत मिलेंगे। विद्यार्थियों को ये समय मुश्किल होगा। मेष राशिफल 2023 के अनुसार वर्ष के अंत तक आप अपने करियर में बहुत कुछ हासिल कर चुके होंगे। नए लोगों से मुलाकात करने से आपको व्यवसाय में आगे बढ़ने के कई अवसर मिलेंगे। इस वर्ष आप बहुत कुछ करने में सक्षम होंगे, लेकिन जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचना चाहिए। इस वर्ष जीवन साथी का सहयोग आपको और भी आगे ले जाएगा।
परिवार। मेष राशिफल 2023 मेष राशिफल 2023 के अनुसार मेष राशि के लोगों के लिए साल की शुरुआत अस्थिर होगी। आप काम में बहुत व्यस्त रहेंगे और परिवार को बहुत कम समय दे पाएंगे। काम के दौरान आपको परिवार से कुछ समय दूर रहना भी हो सकता है। आप और आपके परिवार को यह स्थिति थोड़ी कष्टपूर्ण लगेगी, लेकिन वर्ष के मध्य में आपका ध्यान परिवार पर अधिक रहेगा। घर में शुभ मांगलिक कार्यक्रम होंगे और शनि देव के एकादश भाव और देव गुरु बृहस्पति के प्रथम भाव में आने से सुख, शांति और संपन्नता होगी। साथ ही धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यक्रमों का वातावरण तैयार होगा, जिससे घर के सभी सदस्य खुशी और हंसी के साथ जीवन बिताएंगे। प्रेम। मेष राशिफल 2023 मेष राशिफल 2023 बताता है कि वर्ष 2023 में मेष राशि के लोगों का प्रेम जीवन बहुत मजबूत होगा। आप अपने रिश्ते में ईमानदार रहेंगे और अपने प्रेमी के साथ जीवन बिताने के लिए तत्पर रहेंगे। उनको शादी के लिए भी प्रस्ताव दे सकते हैं और शायद 2023 के अंत तक आपका अपने प्रिय से विवाह भी हो जाएगा। यदि आप कुंवारे हैं तो अप्रैल से अगस्त के बीच में आपको किसी ऐसे व्यक्ति से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होगा और आपके दिल का हाल जानने लगेगा। राहुकेतु का प्रभाव शादी में कठिनाई पैदा करेगा, लेकिन अप्रैल से बृहस्पति महाराज की कृपा से हालात सुधर जाएंगे और अक्टूबर में राहु अपनी राशि बदलेगा। उसके बाद से वर्ष 2023 के अंतिम तीन महीने बेहद खूबसूरत रहेंगे। साथ ही आपके और आपके जीवन साथी के बीच प्रेम बढ़ेगा और एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना बढ़ेगी, जिससे रिश्ता परिपक्व होगा। साथ ही आप अपने जीवन साथी के साथ किसी खूबसूरत और तीर्थस्थल पर घूमने जाएंगे, जिससे आपकी शादी की नीरसता दूर हो जाएगी।
स्वास्थ्य। 2023 का मेष स्वास्थ्य राशिफल बताता है कि वर्ष की शुरुआत कुछ कमजोर रहेगी। सप्तम भाव में राहु, दूसरे भाव में वक्री मंगल, दशम भाव में शनि और शुक्र की युति तथा द्वादश भाव में बृहस्पति है, इसलिए जनवरी से अगस्त तक अपने स्वास्थ्य का खास ध्यान रखना चाहिए। मेष राशिफल 2023 मेष राशिफल 2023 के अनुसार मई से जुलाई के बीच आपकी सेहत अच्छी नहीं होगी। इस दौरान आपको बुखार, टाइफाइड या फिर विषाणु जनित बीमारियां हो सकती हैं। आपकी सेहत अगस्त से सुधरना शुरू हो जाएगा। रोज सुबह घूमने की आदत डालें और मानसिक तनाव को बिल्कुल भी हावी नहीं होने दें। थोड़ी मेहनत करने पर आप अपने स्वास्थ्य को सुधार सकते हैं और ज्यादा लंबा जीवन आराम से और शांत ढंग से व्यतीत कर सकते हैं। धन। मेष राशिफल 2023 के अनुसार मेष राशि के जातकों के जीवन में इस वर्ष आर्थिक उन्नति के योग बनेंगे और वे आर्थिक रूप से स्थिर रहेंगे, लेकिन खर्चे भी जारी रहेंगे। एकादश भाव में शनि महाराज की उपस्थिति आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनाएगी और आपको अधिक पैसा मिलेगा, लेकिन द्वादश भाव के बृहस्पति अप्रैल तक आपको लगातार धार्मिक और अन्य गतिविधियों में खर्च करना होगा। आप भी काफी पुण्य करेंगे। फिजूल खर्ची का समय अक्टूबर से दिसंबर के बीच शुरू होगा, जब राहु द्वादश भाव में जाएगा। मेष राशिफल 2023 मेष राशिफल 2023 बताता है कि इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति पर दबाव आ सकता है, इसलिए आपको बहुत सावधान रहना होगा।
कार्यक्षेत्र वैदिक ज्योतिष पर आधारित वर्ष 2023 का मेष करियर राशिफल बताता है कि मेष राशि के लोगों को करियर में सफलता मिलेगी। साल की शुरुआत से ही आपकी गाड़ी तेजी से चलने लगेगी और आपने 2022 में जो उम्मीदें की थीं, वे सभी 2023 की पहली तिमाही में पूरी होने लगेंगी। आपकी नौकरी में चल रही समस्याएं दूर हो जाएंगी। आप वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग और सानिध्य प्राप्त करेंगे, साथ ही आपके साथी कर्मचारियों का भी सहयोग प्राप्त करेंगे। आप अपनी नौकरी में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे और मार्च से अगस्त के बीच आपकी पदोन्नति की संभावना भी होगी। एक अच्छे पद पर रहने से आप अपने करियर में सुधार और गर्व महसूस करेंगे, साथ ही अच्छी तनख्वाह भी मिलेगी। व्यापारिक संबंधों में इस वर्ष बहुत कुछ होगा। आपके काम के साथी के साथ संबंधों में गिरावट आ सकती है, उनकी सहायता करें और उनके साथ रहें। अभी भी उनकी क्रियाओं को देखें। ऐसा करने से आपका व्यापार धीरे धीरे विकसित होगा। अप्रैल से व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी और वर्ष के अंतिम तिमाही में आपका व्यापार बहुत अच्छा होगा।